Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। JPSC GS Paper 2 Jharkhand के क्लासेस में आप सभी का स्वागत है, जहां पे हम लोग लगातार एवरी मॉर्निंग 8 AM को क्लासेस कर रहे हैं झारखंड से रिलेटेड, और झारखंड के हिस्ट्री को भी हम लोग देख रहे हैं। तो झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश, झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश में बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से छोटानागपुर का खास वंश को आज हम लोग कवर करेंगे, छोटानागपुर का खास वंश। और बताते चलें, यहाँ से प्रश्न हर एक एग्जाम में, झारखंड के कोई भी एग्जाम को उठा लीजिए, एक से दो प्रश्न आते ही आते हैं। तो बस गिने चुने पॉइंट्स को आपको याद रखना है, यहीं से प्रश्न आपके लड़ जाएंगे, इसकी गारंटी है। तो देखिए, छोटानागपुर खास का नागवंश, यानी कहाँ पे, नाम से स्पष्ट है, इसका विस्तार छोटानागपुर क्षेत्र में था। छोटानागपुर बोले तो झारखंड है ना, झारखंड विशेषकर रांची के आसपास के इलाके में इस राजवंश का विस्तार था। और पुराणों के अनुसार, किसके अनुसार, पुराणों के अनुसार नागवंश के पहले शासक मिलते हैं फनी मुकुट राय। नागवंश के संस्थापक थे कौन? फनी मुकुट राय। तो झारखंड में जैसे सबसे पहला राजवंश कौन सा बना था, पिछले क्लासेस में देखा था मुंडा राज, है ना, मुंडा राजवंश। तो मुंडा राजवंश के बाद जिस वंश की स्थापना हुई वही है हमारा नागवंश। और नागवंश दूसरा राजवंश है झारखंड का, और इसके संस्थापक कौन हो गए? फनी मुकुट राय। नागवंशी राज की स्थापना किसने की? फनी मुकुट राय ने। याद रखिएगा, नागवंशी राज्य के संस्थापक कौन थे? फनी मुकुट राय। फनी मुकुट राय को नागवंश का आदि पुरुष भी कहा जाता है। आदि मतलब सबसे प्राचीन, है ना, संस्थापक है, इसीलिए इसको आदि पुरुष भी कहा जाता है। रीड ने कहा है, जो रीड थे के अंग्रेज, उन्होंने कहा है कि रीड के अनुसार दसवीं, दसवीं सदी में नागवंशी राज्य की स्थापना हुई। रीड महोदय के अनुसार दसवीं सदी में ईस्वी में नागवंशी राज्य की स्थापना हुई। फनी मुकुट राय जब शासक बने, इसने राजधानी किसको बनाया? सुतियांबे को। राजधानी किसको बनाया? सुतियांबे को। और वहां एक सूर्य का मंदिर भी बनवाया। यानी प्र-, ये प्रश्न पूछा जाएगा आपसे कि सुतियांबे में सूर्य का मंदिर किसने बनवाया? फनी मुकुट राय ने। फनी मुकुट राय ने अपनी राजधानी किसे बनाया? सुतियांबे को। यानी नागवंशी राज्य की सबसे पहली राजधानी कौन सी थी? सबसे फर्स्ट राजधानी नागवंशी राज्य की सुतियांबे। यहाँ से इस प्रकार के प्रश्न आते हैं, नागवंशी राज्य की पहली राजधानी थी सुतियांबे। और जब समय समय पे जैसे शासक बने, इनकी राजधानी को बदला गया, है ना, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा एक राजा से दूसरे राजा के बीच युद्ध वगैरह होते करता हु-, हुआ करता था। और राजा कहाँ रहते? राजधानियों में। तो राजधानियों में मजबूत किलेबंदी जरूरी थी। जब लगता था कि ये राजधानी सेफ नहीं है तो दूसरी जगह को राजधानी वो लोग शिफ्ट कर देते थे, ताकि वहां से अच्छे से कंट्रोल किया जा सके पूरे साम्राज्य पर। तो सुतियांबे पहली राजधानी बनी। अभी हम लोग देखेंगे बहुत बार राजधानी इसका परिवर्तन हुआ है और किस शासक ने कौन सी राजधानी बनाई, ये प्रश्न अक्सर आता है। और सबसे कह सकते हैं कि पेटेंट क्वेश्चन है कि शासक ने राजधानी कहाँ बनाया, जो जिसका अभी हम आपको एक कह सकते हैं सूची बनाकर ही दिखाने वाले हैं, उसका आप स्क्रीनशॉट लेके वैसे भी उसको याद कर सकते हैं। तो फनी मुकुट राय ने राजधानी सुतियांबे को बनाया। फनी मुकुट राय के शासन की खासियत ये, ये रही कि इन्होंने, ये तो आदिवासी थे, इन्होंने गैर आदिवासियों को भी आश्रय दिया, यानी किसी को एहसास नहीं हो कि ये आदिवासियों की शासन व्यवस्था है, आदिवासियों का ये राजवंश है। गैर आदिवासियों को भी शासन में मौका दिया। इसका प्रमाण मिलता है गैर आदिवासियों में सबसे पॉपुलर थे भवराय श्रीवास्तव। भवराय श्रीवास्तव, इसको उसने अपना दीवान तक बनाया, जो कि दीवान राजा का बहुत ही कह सकते हैं करीबी पद होता है, बहुत ऊंचा पद होता है प्रशासन में, दीवान बनाया किसको, भवराय श्रीवास्तव को। फनी मुकुट राय के बाद और भी शासक हुए, लेकिन बहुत ज़्यादा वो सभी कह सकते हैं कार्य नहीं कर पाए, उतना पॉपुलर नहीं, उसके बारे में ज़्यादा प्रमाण नहीं है। नाम मिलता है मुकुट राय, मदन राय और प्रताप राय। प्रताप राय के बारे में याद रखें, प्रताप राय ने क्या किया, राजधानी को बदल दिया। मैंने पहले ही कहा कि यहाँ के शासकों ने राजधानी बहुत बदला भाई, बहुत ज़्यादा राजधानी बदला है, है ना, बार बार अपने सुविधा के अनुसार उन्होंने राजधानी बदल दिया। तो प्रताप राय ने जो राजधानी कहाँ बनाया, सुतियांबे था पहले, जिसे फनी मुकुट राय ने बनाया था, पहली राजधानी थी, उसे हटाकर चूटिया स्थानांतरित कर दिया, है ना। चूटिया रांची के पास जगह है, तो सुतियांबे से हटाकर कहाँ कर दिया, चूटिया। किसने किया, प्रताप राय ने। यहाँ से ऐसे भी प्रश्न आएंगे। अब भीमकर्ण, इस वंश का जो अगला शासक हुआ भीमकर्ण। आप सोचिएगा प्रताप राय से ये कर्ण कहाँ से आ गया, नहीं, इन्होंने टाइटल को बदल दिया, है ना। कुछ शासक होते हैं को आ, बहुत ज़्यादा जब कल सकते बलशाली हो जाते हैं, ताकतवर हो जाते हैं, तो वो अपने नाम को बदल लेते हैं, टाइटल को बदल लेते हैं। वही किया भीमकर्ण ने, क्योंकि भीमकर्ण इस वंश का प्रतापी शासक था, बहुत ही ओजस्वी शासक था। और इसने अपने क्या किया, कोई अपने आप को विशिष्ट दिखाने के लिए टाइटल जो राय था अभी तक चला आ रहा था उसको बदलकर कर्ण कर दिया। और भीम राय, इसका नाम होना था भीम राय, ये भीम राय से क्या हो गए, भीम कर्ण। भीम कर्ण के काल में, इसके काल में एक युद्ध लड़ी गई, बारवा की लड़ाई। भीम कर्ण के समय एक लड़ाई लड़ी गई, नाम क्या है, बारवा की लड़ाई। और भीम कर्ण के काल में सरगुजा, सरगुजा के रक्सेल राजा ने नागवंशी राज्य पर आक्रमण कर दिया, जिसे बारवा की लड़ाई के नाम से जाना जाता है। किसने आक्रमण किया, रक्सेल राजा ने। रक्सेल आपको पलामू के आसपास के इलाके में मिलता है रक्सेल वंश। तो सरगुजा, तो भीमकर्ण के काल में सरगुजा के रक्सेल राजा ने नागवंशी राज पर आक्रमण कर दिया, और जिसे क्या बोलते हैं, बारवा की लड़ाई। यानी पलामू के पास जो एक छोटा सा राजवंश था सरगुजा, वहां पर रक्सेल राजाओं ने नागवंशी राज्य पर आक्रमण किया था। किसके काल में, भीम कर्ण के काल में। और उस लड़ाई को क्या बोलते हैं? बारवा की लड़ाई। और इस लड़ाई में भीमकर्ण की जीत हुई। भीमकर्ण, जैसे मैंने पहले कहा, प्रतापी शासक था, इसकी जीत हुई थी। तो भीमकर्ण ने बारवा की लड़ाई में विजय प्राप्त की, इन्हें जीत मिली। इस विजय के बाद भीमकर्ण ने रक्सेलों को खूब लूटा। उल्टे का साइड इफेक्ट हो गया ना, रक्सेलों को भारी हानि हुई और ये रक्सेल साम्राज्य तक भी गए और वहां पर वासुदेव श्री कृष्ण की एक मूर्ति प्राप्त हुई और इसे उसने यहाँ ले आया। तो वासुदेव की मूर्ति रक्सेल राजाओं से किसने छीना? तो भीमकर्ण ने। किस लड़ाई में इसकी जीत हुई? बारवा की लड़ाई। बारवा की लड़ाई किनके किनके बीच हुई? तो नागवंशी राजाओं और रक्सेल के राजाओं के बीच, रक्सेल वंश के बीच। भीमकर्ण ने भीम सागर का भी निर्माण किया, एक तालाब का निर्माण किया जिसका नाम क्या रखा? भीम सागर। भीमकर्ण ने राजधानी को चुटिया से खुखरा स्थानांतरित कर। देखिए राजधानी तीसरी बार परिवर्तित हो गई है ना, सुतियांबे से चुटिया, अब चुटिया से खुखरा। किसने किया? भीमकर्ण ने। किस शासक ने किस राजधानी को बनाया, इसको आपको जरूर याद रखना है, क्योंकि अगर आप इतना ही कर लेते हैं ना तो आप एक प्रश्न के लिए कर सकते हकदार हो जाते हैं, क्योंकि अधिकतर ट्रेंड रहा है ये राजधानी वाला प्रश्न आता है। तो भीमकर्ण ने राजधानी को चुटिया से कहाँ कर दिया? खुखरा। याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अब शिवदास कर्ण, अब जो कर्ण टाइटल हो गया, अब आगे सिर्फ कर्ण टाइटल ही आपको मिलेगा, है ना। कर्ण, शिवदास कर्ण नागवंशी राज का एक प्रमुख शासक था। शिवदास कर्ण ने गुमला के घाघरा, गुमला के घाघरा में हापा मुनि मंदिर की स्थापना की। ये प्रश्न आया है एग्जाम में ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये। शिवदास कर्ण ने राय क्या किया? मंदिर बनाया। कौन सा मंदिर? हापा मुनि मंदिर। कहाँ बनाया? गुमला में। और गुमला के कहाँ? घाघरा में। तो सिंपल सा पूछा जाता है, हापा मुनि मंदिर का निर्माण किसने कराया? तो शिवदास कर्ण ने। कहाँ कराया? गुमला में। यह हापा मुनि मंदिर किस जिले में है? तो गुमला जिले में है ना। गुमला में हापा मुनि मंदिर कहाँ है? तो गुमला के घाघरा में। किसने बनवाया? शिवदास कर्ण ने। शिवदास कर्ण ने इस मंदिर में सियानाथ देव के हाथों भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित की। या पूछा जाएगा हापामुनि मंदिर किस धर्म से संबंधित है? मंदिर है निश्चित रूप से हिंदू से होगा। हिंदू में भी किसमें किसमें? तो वैष्णव के, है ना, भगवान विष्णु की प्रतिमा है यहाँ पर। और किसके हाथों कराया? सियानाथ देव। सियानाथ देव एक ब्राह्मण थे, काफी फेमस ब्राह्मण थे, मराठा ब्राह्मण थे। कैसे ब्राह्मण थे? मराठा। सियानाथ देव मराठा ब्राह्मण थे, यानी मराठा ब्राह्मण के हाथों इसने भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित कराई और बहुत ही फेमस मंदिर हापामुनि मंदिर बनाया गुमला के घाघरा में। किसने? शिवदास कर्ण ने। याद रखिएगा। सियानाथ देव, जैसे मैंने पहले कहा, एक मराठा ब्राह्मण थे। अगले शासक बनते हैं प्रताप कर्ण। प्रताप कर्ण सल्तनत काल के लोधी वंश के समकालीन नागवंशी राजा प्रताप कर्ण, छत्रकर्ण और विराट कर्ण हुए। जब सल्तनत काल में लोधी वंश का पीरियड था, लोधी वंश कब से कब तक रहा? लोधी वंश आपका 1451 से 1526 यानी चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक लोधी वंश का सल्तनत में राज रहा। तो इसके पैरेलल जो यहाँ पर सत्ता थी वो नागवंशी राजाओं की थी, जिसमें प्रताप कर्ण, छत्रकर्ण और विराट कर्ण प्रमुख थे। अब प्रताप कर्ण के काल में कौन सा विद्रोह हुआ? घटवारों का विद्रोह। घटवारों का विद्रोह किसके काल में हुआ? प्रताप कर्ण। तो प्रताप कर्ण के समय नागवंशी राज्य घटवार राजाओं के विद्रोह से त्रस्त था और इसमें प्रताप कर्ण की जीत हुई। घटवारों को अच्छा सबक इन्होंने सिखाया। अगला है छत्रकर्ण। छत्रकर्ण लोधी वंश के समकालीन एक प्रतापी नागवंशी राजा था। ये सभी लोधी वंश के समकालीन थे। छत्रकर्ण के काल में विष्णु की मूर्ति, विष्णु की मूर्ति को कोराम्बे में स्थापित की गई। छत्रकर्ण के काल में फिर से भगवान विष्णु की एक मूर्ति को कोराम्बे में स्थापित की गई। यानी इस काल में वैष्णव धर्म का कह सकते हैं यहाँ पर प्रभाव था। अब प्रमुख राजाओं के बाद नागवंशी राज्य के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ की रा-, राजधानी है ना, तो राजधानी किसने किसने कब कब बदला? तो नागवंशी राज्य की राजधानियाँ, प्रथम राजधानी कहाँ थी? सुतियांबे। किसने स्थापित किया? फणिमुकुट राय ने, सबसे पहली राजधानी नागवंशियों की। दूसरी राजधानी चुटिया, किसने बनाया? प्रताप राय ने। अब तीसरी राजधानी खुखरा, तीसरी राजधानी कहाँ हो गया? खुखरा, इसे भीमकर्ण ने बनाया। इतना हम लोगों ने अभी देखा भी है क्लासेस में, इनको देखा है ये तीन राजधानी के बारे में अभी हम लोगों ने डिस्कस भी किया है। अब आगे भी राजधानी परिवर्तन हुए हैं, देखिए कौन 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 हुआ है। दोईसा को राजधानी बनाया गया दुर्जन शाह के द्वारा। पालकोट को राजधानी बनाया गया यदुनाथ शाह के द्वारा। और पालकोट भोरो को राजधानी बनाया गया जगन्नाथ शाहदेव के द्वारा। रातूगढ़ को राजधानी बनाया गया प्रताप उदयनाथ शाहदेव के द्वारा। और यह अंतिम राजधानी, इसके बाद राजधानी परिवर्तन नहीं हुई। यानी कह सकते हैं नागवंशी राजाओं का अंतिम राजधानी क्या थी? रातूगढ़। नागवंशी राजाओं का अंतिम राजधानी कहाँ हो गई? रातूगढ़। किसने बनाया? प्रताप उदयनाथ शाहदेव। ठीक है, अब आपका पहला शासक कौन था? फणिमुकुट राय। नागवंशी राज्य का पहला शासक हो गया फणिमुकुट राय। तो आपको याद रखना चाहिए अंतिम शासक भी, तो अंतिम शासक थे लाल चिंतामणि शाहदेव। लाल, लाल चिंतामणि शाहदेव। लाल चिंतामणि शाहदेव नागवंशी राज्य के अंतिम शासक थे, है ना, लाल चिंतामणि शाहदेव। और ये कब तक? उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जब भारत आज़ाद हो चुका था, उस समय जब देसी रियासतों का विलय हुआ, उस समय यही थे लाल चिंतामणि शाहदेव। उन्नीस सौ पचास इक्यावन में इसका कह सकते हैं भारत में विलय हो गया और एक तरह से नागवंशी राज्य का अस्तित्व खत्म हो गया। तो ये था साथियों नागवंशी राज्य, जो कि छोटानागपुर क्षेत्र खास में इसका विस्तार था। इससे रिलेटेड सभी चीज़ों को हम लोगों ने देखा। विशेषकर मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, राजधानी वाला मैटर को जरूर आप रट लें, क्योंकि वहाँ से प्रश्न बनते हैं। आप प्रीवियस ईयर को निकालेंगे, आपको वहाँ से प्रश्न मिल जाएगा। तो thank you, thank you very very much for watching this video and connecting to exam fighter number one. साथियों, आप भी चाहते हैं jpsc PT की क्लासेस करना, तो हमारे साथ जुड़कर बिल्कुल फ्री में jpsc PT की कंप्लीट क्लासेस कर सकते हैं। पूरे सिलेबस को, एंटायर सिलेबस को कवर कराया जाएगा आपको यहाँ पर बिल्कुल फ्री, आपसे कोई फीस कोई पेमेंट नहीं लिया जाएगा। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लें, ताकि आने वाले क्लासेस अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। बताते चलें, जीएस पेपर वन की क्लास एवरी मॉर्निंग सेवन ए एम को और जीएस पेपर टू की क्लासेस एवरी मॉर्निंग एट ए एम को यहाँ पर मिल जाती है। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting to exam fighter number one.